बैंक निफ्टी निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मार्केट ने अपना क्लोज दिया है 51,328 पे, जो पिछले दिन के क्लोज से भी मार्केट 470 पॉइंट ऊपर आके बंद हुआ है। अगर मार्केट को ध्यान से देखा जाए तो मार्केट ने यहाँ पर एक बेयरिश चार्ट पैटर्न फॉर्म किया है, जो मार्केट के लिए एक खतरा साबित हो सकता है कि मार्केट इसी के साथ धीरे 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 और समय के साथ मार्केट नीचे जाने की तैयारी कर सकता है। देखिए, मार्केट अक्टूबर महीने की शुरुआत से ही जो मार्केट में एक फॉल आया, उसके बाद मार्केट कंसोलिडेट करके ऊपर की तरफ गया और फाइनली अब मार्केट एक चैनल के साथ ही मार्केट नीचे की ओर आज से नहीं, लगभग मार्केट यहाँ से अगर आप इस डेट को देखते हैं तो करीबन ये 19 तारीख का डेट हमारे सामने आता है, तो माफ़ कीजिएगा 21 तारीख का डेट है। 21 तारीख से मार्केट बेयरिश होते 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 मार्केट इस तरीके से नीचे आ रहा है। हालांकि आज का अगर हम दिन देखेंगे तो मार्केट आज थोड़ा बहुत ऊपर गया, लेकिन ये बहुत बड़ा फ़र्क डालने वालों में से कैंडल नहीं है। ऐसा क्यों? देखिए, मार्केट अभी किस रेंज के ऊपर अच्छा काम करेगा, अगर उस बारे में अगर हम बात करते हैं तो मार्केट आज जहां पे बंद हुआ है बावन इक्यावन हज़ार तीन सौ अट्ठाईस, इसके ऊपर मार्केट को कल भी बंद होना पड़ेगा, तो जाके मार्केट ये जो एक लाइन यहाँ से सपोर्ट स्ट्रॉन्ग जो रेजिस्टेंस है मार्केट का चला आ रहा है, इस स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को तोड़ के मार्केट जब यहाँ से ऊपर जाना शुरू करेगा तब मार्केट में धीरे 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 मार्केट एक बाइंग के जोन में जाना शुरू होगा। और बड़ी बाइंग कब आएगी? जो मार्केट बावन हज़ार चार सौ का रेंज क्रॉस करेगा, पहुंचने से कुछ भी नहीं होगा। देखिए, मार्केट को सीधे सीधे आम भाषा में अगर आप समझना चाहते हैं, सबसे पहले मैं इनको हटा देता हूँ तो आपको चीज़ें और साफ रंगों में नज़र आएगी। देखिए, मार्केट जिस जगह पे है, यहाँ पर अगर मैं एक सिर्फ एक छोटा सा एक मैं यहाँ पे लाइन ड्रॉ करना चाहता हूँ तो आपको चीज़ें यहाँ पे समझ में आ जाएगी। देखिए, इस लाइन को अगर आप देखते हैं तो मार्केट में हमें यहाँ पे क्या-क्या दिखाई देता है कि मार्केट लगातार इन सब जगह पे सपोर्ट लिया था, फाइनली मार्केट उस सपोर्ट के ऊपर काम कर रहा है। अभी मार्केट दोबारा अगर फिर से इसके ऊपर अगर ठहरना शुरू कर देगा तो मार्केट इसके ऊपर रहना शुरू होगा। मतलब कुल मिला के कल के दिन आज जहाँ पे मार्केट बंद हुआ है इक्यावन हज़ार तीन सौ अट्ठाईस पे, इसके ऊपर मार्केट जैसे और ऊपर जाएगा, मार्केट मान लीजिए अब अब इन केस मार्केट कल के दिन गैप अप खुलता है, फिर मार्केट और ऊपर जाता है, जैसे कि मार्केट आज गया था ना 500 भी क्रॉस कर चुका था, तो मार्केट ऐसे ही कल के दिन अगर 51,000 मान लीजिए 600 के पास पहुंचता, आपको तो 650 का रेंज तो याद ही होगा कि मार्केट 51,650 पे मार्केट दोबारा जा सकता है। तो ऐसे जैसी मार्केट पहुंचेगा तब हम दोबारा एक फिर से कंसोलिडेशन फेज में एंटर करने वाले, इस बात को याद रखिएगा।
तो मार्केट जैसे इसके ऊपर जाएगा धीरे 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 मार्केट फिर बावन हज़ार चार सौ के पास जाएगा, बावन हज़ार दो, दो, दो सौ से होते हुए चार, और जब मार्केट पूरी तरीके से ये रेंज को छोड़ देगा और यहाँ से मार्केट ऊपर जाना शुरू होगा, बस वो समय आप राहत की सांस ले सकते हैं और ये कह सकते हैं हाँ मार्केट अब अपने जो मार्केट जो दुविधाएं देखते हुए आ रहा है, मार्केट जो परेशानी देखते हुए आ रहा है सेलिंग साइड के, तो वो धीरे धीरे कम होता नजर आएगा। लेकिन इन सारी बातों के पीछे एक बात याद रखिएगा कि मैंने सबसे पहले आपको चार्ट पैटर्न बेरिश फॉर्म होते हुए दिखाया और इसके लिए मार्केट एक चैनल के अंदर मार्केट काम कर रहा है। हो सकता है कल के दिन मार्केट आपको और फिर से दोबारा नीचे जाता हुआ दिखे। तो मैं आपको सिर्फ इतना ही कह सकता हूं कि कल के दिन आंखें खुली रखिएगा, मार्केट कहाँ खुल रहा है, सिर्फ गैप अप खुलने से काम नहीं चलेगा, मार्केट में सिर्फ गैप डाउन खुलने से काम नहीं चलेगा, मार्केट कहाँ पर बंद हो रहा है पूरे दिन भर के बाद मायने उतना ही रखेगा। कल के दिन अगर मार्केट फिर से इसी के नीचे बंद होना शुरू हो जाएगा तो मार्केट फिर से इस एरिया में रेजिस्टेंस और स्ट्रांग हो जाएगा और मार्केट को फिर से इस रेंज के लिए ऊपर जाने में आपको थोड़ा बहुत दिक्कत का सामना करते हुए देख सकते हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर हम मार्केट को देखते हैं तो मार्केट, मैंने आपसे कहा था कि मार्केट अगर पिछले दिन के हाई लो के बीच में अगर रहता है ना तो मार्केट में मोमेंटम आना बहुत मुश्किल होता है। होता यह है कि ऊपर में सारे के सारे सेलर्स होते हैं, नीचे के सारे के सारे बायर्स होते हैं, इसलिए मार्केट में वो मोमेंटम आ ही नहीं पाता है। तो हम अगर शुक्रवार का देखेंगे तो मार्केट बिल्कुल बहुत ज़्यादा यहाँ पे बेरिश था और यहाँ पर सेलर्स थे, तो इसलिए मार्केट नीचे से ऊपर जब पहुँचा तो इस एरिया को, ये इस जोन को मार्केट क्रॉस नहीं कर पाया। खासकर खासकर इस जोन को अगर मैं आपको थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा, हमारे लिए ये जोन बहुत ज़्यादा मायने और इम्पोर्टेंट रखता है। ध्यान से देखिएगा इस जोन को, ये पूरा एक जोन है। इसको सबसे पहले इसका रंग बदलना बेहद ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगा। अब देखिए इस जोन को देखिए, ये जोन इम्पोर्टेंट एक रेजिस्टेंस है। वो इसलिए क्योंकि आप इसको इससे पहले भी अगर ले जाते तो भी आपको ऐसा ही काम करता हुआ दिखेगा। ये देखिए, ये आपको अभी भी ऐसा ही काम करता हुआ दिख रहा है। अब देखिए इसको, तो मार्केट इस रेंज को बहुत इंपॉर्टेंटली इसको फॉलो कर रहा है। मार्केट जैसे इसके पास आया नीचे आया, फिर थोड़ा बहुत ऊपर गया, फिर इस रेंज के अंदर जैसे फंसा फिर मार्केट नीचे आया। आज गैप अप खुला, मार्केट फिर इस रेंज के पास आया, फिर ऊपर नहीं जा पाया। कुल मिला के मार्केट एक स्ट्रॉन्ग, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन के पास से मार्केट गुजर रहा है। अब जब ये रेंज क्रॉस हो जाएगा तब हम बाइंग साइड की ओर देखेंगे। तो इसलिए मैंने आपसे कहा कि कल के दिन अगर मार्केट इक्यावन हज़ार छः सौ के ऊपर अगर बंद होना शुरू होता है, साढ़े छः सौ, ये ये पॉइंट याद रखिएगा, साढ़े छः सौ के ऊपर मार्केट धीरे धीरे जब बंद होगा फिर मार्केट में बाइंग साइड देखेंगे। अदरवाइज मार्केट इतनी जल्दी आपको बाइंग साइड के तरफ जाता हुआ नहीं दिखने वाला है। तो कल के दिन मान के चलते कि कल के दिन अगर मार्केट गैप अप खुलता है तो देखिए मार्केट में गैप अप खुलने से बहुत कुछ होगा नहीं। मार्केट को इस रेंज के नीचे, ये जो रेंज है ना, इस रेंज के नीचे जब तक मार्केट है तो मार्केट बाइंग में सक्सेसफुल नहीं है। इस रेंज को अगर आप देखते हैं, क्योंकि मार्केट इसी जगह से बार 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 यहाँ से रिजेक्शन आ रहा है, तो मार्केट इस रेंज को फॉलो ज़रूर करेगा अगर कल ऊपर जाने की कोशिश भी करता है। इस रेंज को अगर हम देखने जाते हैं तो ये रेंज आपको यहाँ पर मिलता है। यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो इक्यावन हज़ार सात सौ अठारह। कुल मिला के बस इतना समझ लीजिए, कल मार्केट अगर गैप अप खुलता है और धीरे धीरे ऊपर भी जाता है तो ये पूरा एरिया में जब तक मार्केट रहेगा तो बाइंग में प्रेशर नहीं बनेगा, मार्केट बाइंग साइड में एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम नहीं कर पाएगा, तेज़ी आपको दिखेगा नहीं। इसके ऊपर जब मार्केट जाना शुरू होगा तभी आपको तेज़ी दिखेगा। वैसे भी आज की अगर मैं हाई की बात करता हूँ तो आज का हाई देखिए लगभग 600 के पास चला गया है, इक्यावन हज़ार पाँच सौ चौरासी। तो इसके ये जो और पूरा ये एरिया पूरा रेजिस्टेंस का रहेगा। अब देखिए मार्केट अगर मान लीजिए गैप डाउन खुलता है तो फिर मार्केट के पास ये क्लोज और ये आज का लो, ये सब बहुत ज़्यादा मायने रखेगा। इन सब चीज़ों के नीचे अगर मार्केट ने ट्रेड करना शुरू किया, हम दोबारा यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे डाउन ट्रेंड देखने के लिए मार्केट को दो रेंज को तोड़ना पड़ेगा। सबसे पहले आज का लो, उसके बाद कल का क्लोज, कल मतलब शुक्रवार का। ये कल यहाँ पर जब तक मार्केट इस लेवल के नीचे नहीं आता तब तक याद रखिए मार्केट में बड़ी सेलिंग नहीं आएगी। हालांकि वहाँ से मार्केट कम से कम 500 पॉइंट नीचे जाएगा, क्योंकि देखिए आज जहाँ पे खुला बंद हुआ है वहाँ से अगर मैं 500 माइनस करता हूँ तो 50,800 का रेंज आता है। अभी कितना है जहाँ पे मार्केट बंद हुआ है इक्यावन हज़ार तीन सौ के आसपास। मार्केट 500 पॉइंट नीचे जाने के बाद फिर बेयरिश मोमेंटम बनेगा, अदरवाइज ये एरिया बायर्स का है। मार्केट यहाँ से कभी भी ऊपर जा सकता है, इस बात को याद रखिएगा, ध्यान में रखिएगा, तब जाके आप चीज़ों को आसानी से देख के समझ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।